हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 10 विज्ञान विषय की workbook 2023-24 के अध्याय 6 नियंत्रण एवं समन्वय के कार्यपत्रक 19 को सॉल्व करना सीखेंगे। हमने कार्यपत्रक 1 से लेकर 18 तक सभी को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। साथ ही साथ आपके गणित विषय की workbook की क्लासेस भी चल रही है, उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि मनुष्य में बौनेपन के क्या कारण हो सकते हैं। यदि कोई मनुष्य क्या है, बौना है, यानी क्या है, ठिगना है, उसकी हाइट नहीं बढ़ रही है, ठीक है, तो फिर उसके बौनेपन के कारण क्या हो सकते हैं वो आपको बताना है। तो होता क्या है कि हमारे शरीर में एक ग्रंथि होती है, पीयूष ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि? पीयूष ग्रंथि, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मास्टर ग्लैंड यानी मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। यह ग्रंथि एक हार्मोन स्रावित करती है जिसका नाम होता है टी एच एच। कौन सा हार्मोन? टी एच एच, ठीक है, मतलब थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। क्या नाम होता है? Thyroid stimulating hormone. तो जब पीयूष ग्रंथि से स्रावित होने वाला जो वृद्धि हार्मोन होता है वो होता है स्टिमुलेटिंग हार्मोन। और जब इस हार्मोन की कमी होती है या बचपन के समय बाल्यावस्था में ही इसके स्राव में कमी आ जाती है तो मनुष्य क्या होता है, बौना होता है, उसकी हाइट नहीं बढ़ती है। ठीक, वही हमें यहां पर अब लिखना है। तो हम लिखेंगे कि मनुष्य में बौनेपन का जो कारण है, लिखेंगे मनुष्य में बौनेपन का कारण, मनुष्य में बौनेपन का कारण पीयूष ग्रंथि से, पीयूष ग्रंथि से स्रावित होने वाला, पीयूष ग्रंथि से स्रावित होने वाला, स्रावित होने वाला वृद्धि हार्मोन, वृद्धि हार्मोन कौन सा है? स्टिमुलेटिंग है, स्टिमुलेटिंग है, ठीक है, स्टिमुलेटिंग है। तो कारण क्या है? पीयूष ग्रंथि से स्रावित होने वाला वृद्धि हार्मोन स्टिमुलेटिंग, ठीक है। मनुष्य में बौनेपन का कारण पीयूष ग्रंथि से स्रावित होने वाला वृद्धि हार्मोन स्टिमुलेटिंग की कमी से होता है। ऐसे लिख लो, स्टिमुलेटिंग की कमी से होता है, ठीक है, स्टिमुलेटिंग की कमी से होता है।
ठीक, आगे हम लिख सकते हैं कि जो वृद्धि हार्मोन है, जो वृद्धि हार्मोन है वो क्या करता है? वो शरीर में वृद्धि एवं विकास को नियंत्रित करता है। वृद्धि हार्मोन शरीर में वृद्धि, शरीर में वृद्धि और विकास को, शरीर में वृद्धि और विकास को नियंत्रित करता है। क्या करता है? शरीर में वृद्धि एवं विकास को नियंत्रित करता है। ठीक है, आगे हम लिख सकते हैं इसी के संबंध में कि अगर बाल्यावस्था में ही, अगर कौन सी अवस्था में? बाल्यावस्था में ही, यानी जब बच्चा छोटा होता है, यदि बाल्यावस्था में ही में ही इस हार्मोन के स्राव में कमी आ जाती है, इस हार्मोन के स्राव में कमी आ जाती है, कमी आ जाती है, जिसके कारण जिसके कारण मनुष्य में क्या आ जाता है, जिसके कारण मनुष्य में बौनापन आ जाता है। ठीक है, तो कौन जिम्मेदार है? पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित वृद्धि हार्मोन स्टिमुलेटिंग। यदि इसकी कमी है तो निश्चित रूप से व्यक्ति में बौनेपन का गुण आ जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दो, मानव शरीर के चित्र में निम्नांकित अंतःस्रावी ग्रंथियों की स्थिति बताइए। क्या बतानी है? अंतःस्रावी ग्रंथियों की स्थिति बतानी है कि कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि कहां पर स्थित होती है। तो देखो, सबसे पहले बात करें पीनियल ग्रंथि की, तो पीनियल ग्रंथि यहां पर स्थित होती है। पीनियल ग्रंथि, ये जो तीर का निशान दिया हुआ है यहां पर है आपकी पीनियल ग्रंथि। ठीक, यहां पर होती है आपकी पीनियल ग्रंथि। दूसरा है पीयूष ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि यहां पर स्थित होती है, पीयूष ग्रंथि। ठीक है, पीयूष ग्रंथि। फिर अगली जो यहां पर ये ग्रंथि है ये होती है हाइपोथैलेमस। कौन सी होती है? हाइपोथैलेमस। ये होती है आपकी हाइपोथैलेमस ग्रंथि। ठीक, ये भी हो गया। फिर है आपकी अवटु ग्रंथि। अवटु ग्रंथि का ही दूसरा नाम क्या है बच्चों? थायराइड ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि? थायराइड ग्रंथि। ये कहां पर होती है? ये यहां पर होती है आपकी अवटु ग्रंथि। कहां पर? गले के अंदर।
फिर है आपकी, देखो जो पता है हमें वो पहले लिख लेते हैं, जो बचेगी वो बाद में लिख लेंगे। फिर है आपकी अंडाशय ग्रंथि। अंडाशय ग्रंथि यहाँ पर होती है, अंडाशय ग्रंथि महिला के अंदर, ठीक है, ये है आपकी अंडाशय ग्रंथि। इसके बाद थाइमस ग्रंथि, थाइमस कहाँ पर होती है? तो देखो इसके बाद कौन सी है? हाइपोथैलेमस, फिर है थाइमस। तो यहाँ पर ये ग्रंथि है, ये ग्रंथि होती है थाइमस ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि? थाइमस ग्रंथि होती है यहाँ पर। फिर ये जो दी हुई है यहाँ पर होती है आपकी अग्नाशय ग्रंथि। कौन सी? अग्नाशय ग्रंथि, ठीक। अब ये कौन सी ग्रंथि है? ये है आपकी अधिवक्रक ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि है? अधिवक्रक ग्रंथि, ठीक है। अब बची कौन सी? देखो सब हो गया, ये शायद हो सकता है एक्स्ट्रा दी हो। देखो पीनियल ग्रंथि होगी, पीयूष ग्रंथि होगी, अवटी होगी, अधिवक्रक हो गया, अंडाशय होगी, थाइमस होगी। कौन सी ग्रंथि? थाइमस ग्रंथि। फिर हाइपोथैलेमस भी होगी और अग्नाशय। यहाँ पर देखो आठ नाम दिए हुए हैं और रिक्त स्थान नौ दी हुई है। तो ये अपने जितने भी नाम थे वो सब यहाँ पर दर्शा दिए हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तीन, मानव शरीर में पाई जाने वाली कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों प्रकार की होती है? मानव शरीर के अंदर ऐसी कौन सी ग्रंथि है जो अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों प्रकार की होती है? तो वो कौन सी ग्रंथि है आपकी? अग्नाशय ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि? अग्नाशय ग्रंथि, जो अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों ही प्रकार की होती है। चौथा प्रश्न है, आयोडीन युक्त नमक खाने की सलाह क्यों दी जाती है? आयोडीन युक्त नमक खाने की सलाह क्यों दी जाती है? तो जो आयोडीन होता है वो हमारी जो अवटु ग्रंथि होती है, यानी जो थायराइड ग्रंथि होती है, जो कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन के उपापचय हेतु क्या करती है? थायरोक्सिन हार्मोन का स्राव करती है, उसके लिए आवश्यक है। यदि यह हार्मोन संतुलित वृद्धि और विकास के लिए भी क्या है? उपयोगी है। तो यदि आयोडीन की कमी होगी तो थायरोक्सिन हार्मोन क्या हो जाएगा? थायरोक्सिन हार्मोन की भी कमी होगी। इसका मतलब क्या कौन सा रोग होगा? घेंघा रोग अथवा आपका गलगंड रोग हो जाएगा। इस वजह से आयोडीन युक्त नमक खाने की सलाह दी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम उत्तर लिख देंगे कि क्योंकि, हम लिखेंगे क्योंकि आयोडीन, क्योंकि आयोडीन अवटु ग्रंथि, आयोडीन अवटु ग्रंथि के द्वारा, या लिख सकते हैं आयोडीन अवटु ग्रंथि जो, अवटु ग्रंथि जो कार्बोहाइड्रेट और वसा, कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन के, और प्रोटीन के उपापचय हेतु, ठीक है, जो अवटु ग्रंथि जो कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन के उपापचय हेतु क्या करती है? थायरोक्सिन हार्मोन का स्राव करती है। इसका स्राव करती है? थायरोक्सिन हार्मोन का का स्राव करती है, को क्या करता है? नियंत्रित करता है या के लिए आवश्यक है। आयोडीन किसके लिए आवश्यक है? अवटु ग्रंथि के लिए आवश्यक है। क्यों? क्योंकि ये ग्रंथि कौन से हार्मोन का स्राव करती है? ये ग्रंथि थायरोक्सिन हार्मोन का स्राव करती है। ठीक है, और यह हार्मोन क्या काम करता है? और यह हार्मोन और यह हार्मोन संतुलित वृद्धि और विकास के लिए जरूरी है। किसके लिए जरूरी है? संतुलित वृद्धि और विकास, संतुलित वृद्धि और विकास के लिए क्या है? आवश्यक है। ठीक है, और आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाएगा? आयोडीन की कमी से गलगंड अथवा घेंघा रोग हो जाता है। और आयोडीन की कमी से कौन सा रोग? आपका घेंघा रोग हो जाता है। इसलिए आयोडीन क्या है? जरूरी है, घेंघा रोग हो जाता है। अतः आयोडीन क्या है? अतः आयोडीन जरूरी है। अतः आयोडीन, अतः आयोडीन क्या है? अतः आयोडीन जरूरी है। आगे देखो प्रश्न संख्या पांच, खाली जगह नामक पादप हार्मोन कोशिका विभाजन को प्रेरित करता है। कौन सा पादप हार्मोन कोशिका विभाजन को प्रेरित करता है? तो उस हार्मोन का नाम क्या है? साइटोकाइनिन। क्या नाम है? साइटोकाइनिन। उस हार्मोन का नाम है साइटोकाइनिन। ये साइटोकाइनिन नामक जो पादप हार्मोन होता है वो कोशिका विभाजन को क्या करता है? प्रेरित करता है। तो इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक 19 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।